नमस्कार आप सुन रहे हैं रेडियो हिंदुस्तान और मैं हूँ आपके साथ आरजी अन्जू न्यू स्टूडियो में जानी एक चौराहे पर छिड़काने की तो अगले चौराहे पर पुलिस कर देगी धेर मुख्य मंत्री योगी आदितिनात ने कहा है कि अब अगर कोई अपराधी या समाज विरोधी तत्व जो पहले किसी एक चौराहे पर किसी बहन या बेटी को छेड़ता हो दुसरे चौराहे पर ड़कैती डालने का दुस्ता हास करता हो अब नहीं कर पाएगा पुलिस उसको अगले चौराहे पर धेर कर चुकी होगी मुख्य मंत्री योगी आदितिनात ने आज कानपूर में पीम आवास योजना के तहत आभार्थियों को घर की चाबी सौपी चिला न्यास किया है इस दौरान उन्होंने जनता का आभार व्यक्त करते हुए कहा है कि डबल इंजिन की सरकार कानपूर समेत प्रदेश के विकास की प्रतिबदता के लिए काम कर रही है सीम योगी ने जनता को संबोधित करते हुए कहा है कि कानपूर कभी उत्तर भारत के मैंचिस्टर के रूप में विख्यात था अपने उद्योगों के बदौलत अलग पहचान रखता था जो देश भर के नौजवानों के लिए रोजगार मुहया कराता था जिसके बाद सीम ने अगली पिछली सरकारों पर हमला बोलती वे कहा सतर असी के दशक के कुछ लोगों की बदौलत देश के पांच बड़े महानगरों में गिना जाने वाला कानपूर अराजक्ता और अव्यवस्था का शिकार हो गया छिड़कानी करने पर अपराधी होगा धेर मुखे मंतरी योगी आधितनात ने कहा कि 18 शहर ICCC के साथ एकी कृत करते हुए सेफ सिटी के रूप में बन रहे है अब कोई अपराधी या समाज विरूदे तत्व जो पहले किसी एक चौराहे पर किसी बहन या बेटी को छेड़ता हो दुसरे चौराहे पर डेकेटी डालने का दुस्साहस करता हो अब नहीं कर पाएगा CCTV कैमरा हर एक गतिविदी को अपने पास रखेगा अगर किसी ने एक चौराहे पर कोई शरारत की तो अगले चौराहे पर पहुँचते पहुँचते पुलिस उसको धेर कर चुकी होगी अब कोई भी सुरक्षा में सेंद लगाने का दुस्साहस नहीं कर पाएगा उन्होंने आगे कहा कि ICCC के तहट कानपूर सहित 18 शहरों को सेफ सिटी बनाने की कार्यकरम को आगे बढ़ाया जा रहा है इसका परिवर्तन व्यापक रूप से देखने को मिल रहा है अब कोई भी समाज विरोधी तत्व या अपरात करने की हिम्मत नहीं कर रहा है यहीं नहीं आम जन मानस के सुविधाओं को देखते वी शहरों को स्मार्ट सिटी के रूप में विक्सित किया जा रहा है कानपूर में कानून व्यवस्ता हुई स्थापित सीएम योगी ने कानून व्यवस्ता और मजबूत करने के लिए सेफ सिटी की बात की है उन्होंने कहा कि प्रदेश में कानपूर समेट 18 शहरों को सेफ सिटी बनाया जाएगा मुख्यमंत्री इसके पीछे प्रदेश में कानून व्यवस्ता को और बहतर करने की कोशिश कर रहे है न्यू स्टूडियो में और ने खबरे जानने के लिए हमारे साथ बने रहे है रेडियो इंद्रस्तान के मंजबत अब तक के लिए नमस्कार